ओम साई राम। स्वागत है आप सभी का sai pooja channel पर। मैं याशिका आप सभी भक्तों के लिए लेकर आई हूँ एक प्रस्तुति जिसमें कि हम जानेंगे कि प्रभु के संकीर्तन का प्रभाव हमारी ज़िंदगी में कैसे सब कार्यों को सफल कराता है। भक्तों, ध्यान लगाकर और बाबा को याद करके सुनिएगा। दुख, सुख, रोग, निरोग, लाभ, हानि, यह सब जीवन के अनिवार्य तत्व हैं। इनमें से किसी का भी अभाव जीवन का आनंद खो देगा। इसीलिए विपरीत परिस्थिति में हमें भी मन से हार नहीं माननी चाहिए और निरंतर बढ़ते रहने का अभ्यास करना चाहिए। एक शख्स सुबह सवेरे उठा, साफ सुथरे कपड़े पहने और सत्संग घर की तरफ चल दिया ताकि सत्संग का आनंद ले पाए। चलते चलते रास्ते में ठोकर खाकर गिर पड़ा। कपड़े कीचड़ से सन गए और वह वापस घर आ गया। कपड़े बदल कर वापस सत्संग की तरफ रवाना हुआ। फिर ठीक उसी जगह ठोकर खाकर गिर पड़ा और वापस घर आकर कपड़े बदले। फिर दोबारा ही सत्संग की तरफ रवाना हो गया। जब तीसरी बार उस जगह पर पहुंचा तो क्या देखता है कि एक शख्स चिराग हाथ में लिए खड़ा है और उसे अपने पीछे पीछे चलने को कह रहा है। इस तरह वो शख्स उसे सत्संग घर के दरवाजे तक ले आया। पहले वाले शख्स ने उससे कहा, आप भी अंदर आकर सत्संग सुन लो। लेकिन वो शख्स चिराग हाथ में थामे खड़ा रहा और सत्संग घर में दाखिल नहीं हुआ। दो तीन बार इनकार करने पर उसने पूछा, आप अंदर क्यों नहीं आ रहे हैं? दूसरे वाले शख्स ने जवाब दिया, इसलिए क्योंकि मैं काल हूँ। यह सुनकर पहले वाला शख्स हैरत से ठिकाना नहीं रहा। काल ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, मैं ही था जिसने आपको ज़मीन पर गिराया था। जब आपने घर जाकर कपड़े बदले और दोबारा सत्संग घर की तरफ रवाना हुए तो भगवान ने आपके सारे पाप क्षमा कर दिए।
जब मैंने आपको दूसरी बार गिराया और आपने घर जाकर फिर कपड़े बदले और फिर दोबारा जाने लगे तो भगवान ने आपके पूरे परिवार के गुनाह क्षमा कर दिए। मैं डर गया था कि अगर अब की बार मैंने आपको गिराया और आप फिर कपड़े बदल कर चले गए तो कहीं ऐसा ना हो कि वह आपके सारे गांव के लोगों के पाप क्षमा कर दें। इसलिए मैं यहाँ तक आपको खुद पहुँचाने आया हूँ। अब हम देखें कि उस शख्स ने दो बार गिरने के बाद भी हिम्मत नहीं हारी और तीसरी बार फिर पहुँच गया। और एक हम हैं, यदि हमारे घर पर कोई मेहमान आ जाए या हमें कोई काम आ जाए तो उसके लिए हम सत्संग छोड़ देते हैं, भजन जाप छोड़ देते हैं। क्यों? क्योंकि हम जीव अपने भगवान से ज़्यादा दुनिया की चीज़ों और रिश्तेदारों से ज़्यादा प्यार करते हैं, उनसे ज़्यादा मोह है। इसके विपरीत वह शख्स दो बार कीचड़ में गिरने के बाद भी तीसरी बार फिर से घर जाकर कपड़े बदलकर सत्संग घर चला गया। क्यों? क्योंकि उसे अपने दिल में भगवान के लिए बहुत प्यार था। वह किसी भी कीमत पर अपनी बंदगी का नियम टूटने नहीं देना चाहता था। इसीलिए काल ने उसे स्वयं उस शख्स को मंजिल तक पहुंचाया, जिसने कि उसे दो बार कीचड़ में गिराया और मालिक की बंदगी में रुकावट डाल रहा था, बाधा पहुंचा रहा था। इसी तरह हम सब जीव भी मन चाहे कितनी ही चालाकी करें, कितना ही बाधित करें, हमें हार नहीं माननी चाहिए और मन का डट कर मुकाबला करना चाहिए। एक ना एक दिन हमारा मन स्वयं हमें भजन सिमरन के लिए उठाएगा और उसमें रस भी लेगा। बस हमें हिम्मत नहीं हारनी, हमें हिम्मत कदापि नहीं हारनी चाहिए और ना ही किसी काम के लिए भजन सिमरन में ढील देनी चाहिए। वह मालिक आप ही हमारे सब काम सिद्ध और सफल करेगा। जय जय श्री राधे कृष्ण जी, जय जय श्री साईनाथ जी, जय श्री राम। श्री हरि आप सभी का कल्याण करें। ओम साई राम, जय साई राम।